Said she love me, yeah, she cool.
तो अगर आप लोग भी यहाँ पे इस टाइप की रील को बनाना चाहते हो अपने फ़ोन के अंदर VN application को यूज़ करके, तो ये वीडियो आप लोग के लिए होने वाला है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले VN application को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस वाला आइकॉन पे क्लिक करना है, न्यू प्रोजेक्ट के सेक्शन पे चले जाना है। अब जाने के बाद आपको फ़ोटो के सेक्शन में जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पे अपने किसी भी फोल्डर में से किन्हीं तीन फ़ोटो को चूज़ कर लेना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे जल्दी जल्दी पहले आपको कोई भी एक बकवास पहले का फ़ोटो चूज़ करना है, तो हम लोग यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं कोई भी एक बकवास देख के फ़ोटो। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से एक बकवास फ़ोटो ही चूज़ करना है। पहले का मतलब बचपन का हो सकता है या फिर किसी भी चीज़ का हो सकता है जिस टाइम पे आप लोगों का ग्लो अप नहीं आया था, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे जो थर्ड फोटो होगा तो वो आपको ग्लो अप वाला फ़ोटो चूज़ करना है, जहाँ पे आप लोग थोड़ा सा हैंडसम दिखते हो या फिर ब्यूटीफुल दिखते हो, तो उस टाइप से आपको यहाँ पे पिक्चर को चूज़ कर लेना है। तीन पिक्चर को अकॉर्डिंगली चूज़ कर लेना है। कर देने के बाद आपको इस एरो के सेक्शन पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद देख सकते हो कि हमारे पास ये तीनों फोटो आ जाएगा बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। लास्ट में ये जो वाटरमार्क आ जाता है तो हम लोग इसको यहाँ पे सिंपली डिलीट कर लेते हैं। अब ओरिजिनल के सेक्शन पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे 9:16 रेशियो को सिलेक्ट कर देना है, जो कि है reels का रेशियो, ठीक है। अभी यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट बात आ जाता है जो कि है म्यूज़िक को ऐड करने का। तो म्यूज़िक को ऐड करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे टैप टू ऐड म्यूज़िक पे क्लिक करना है। इफेक्ट के सेक्शन पे जाना है। जाने के बाद my audio effect पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियोस पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये जो वीडियो है तो वो आप लोग को मेरे टेलीग्राम चैनल के अंदर मिल जाएगा। आप लोग सिंपली वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। हम लोग सिंपली यहाँ पे इस वीडियो को चूज़ कर लेते हैं। चूज़ कर देने के बाद सेव पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक कर देने के बाद आप लोग को इस वीडियो को my audio effect के इस फोल्डर पे सेव कर लेना है, ठीक है। तो देख सकते हो my audio effect के अगर फोल्डर में जाते तो आप लोग को ये ऑडियो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। हम लोग सिंपली यूज़ पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ऊपर में हम लोग का जो ऑडियो फाइल है वो यहाँ पे आ गया है। अब और एक चीज़ जो कि मैंने आपको बताना भूल गया कि इन केस अगर आपको यहाँ पे टेलीग्राम नहीं है तो आप लोग सिंपली मेरे को instagram पे मैसेज कर देना, ट्रेंड का नेम साथ ही साथ आपको क्या चाहिए तो वो चीज़ मेरे को मेंशन कर देना, तो मैं आपको वहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा। अब यहाँ पे आपको सिंपली बीट के अकॉर्डिंग अपने फ़ोटोज़ को एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैंने एकदम बीट के अकॉर्डिंग सभी फ़ोटोज़ को एडजस्ट कर लिया है। तो सबका जो टाइमिंग रहेगा तो वो आप लोग को स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा। ओरली मैं आपको एक बार थोड़ा सा बता देता हूँ। तो फर्स्ट फ़ोटो को आपको रखना है 2.20 सेकेंड पे, सेकेंड फ़ोटो को रख देना है 0.73 सेकेंड पे, और थर्ड फोटो को रख देना है 2.99 सेकंड पे, ठीक है। इस तरीके से ट्रैक करके आप लोग यहाँ पे छोटा बड़ा भी कर सकते हो। अभी यहाँ पे और एक जो इंपॉर्टेंट बात है वो है सबटाइटल को ऐड करने का, ठीक है। तो वो चीज़ करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे टैप टू ऐड सबटाइटल पे क्लिक कर देना है, टेक्स्ट के सेक्शन पे जाना है, जाने के बाद ऐड अ हेडिंग पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे लिख देना है said she love me which one, ये चीज़ लिख देना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे सिंपली फ्रंट के सेक्शन में जाके इसके फ्रंट को चेंज कर सकते हो, ढेर सारा आप लोग को फ्रंट देखने को मिल जाता है। और कलर के सेक्शन में जाके आप लोग इसके कलर को भी चेंज कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पे सिंपली इसको रहने देते हैं और एकदम सेंटर पे पोजीशनिंग कर लेते हैं। अभी आपको एक छोटा सा ट्रिक बताने वाला हूँ। ये जो सबटाइटल का लेंथ है ना, तो वो आपको एकदम वीडियो के एंड तक ला के रख देना है। मतलब कि सिंपल हिसाब है कि फोटो का जो ड्यूरेशन रहेगा आपको अपने सबटाइटल का ड्यूरेशन भी सेम रखना है, ठीक है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली अपने सेकंड फोटो के फर्स्ट पे आ जाना है और सबटाइटल के लेयर पे क्लिक करना है और स्प्लिट कर देना है। फिर से आप लोग को यहाँ पे थर्ड फोटो के स्टार्टिंग पे आ जाना है, बिगिनिंग पे आ जाना है। आ जाने के बाद सबटाइटल के लेयर पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे स्प्लिट कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा कि बार बार करके आप लोग को सबटाइटल को ऐड नहीं करना है। अभी आपको यहाँ पे इस सेकंड वाले सबटाइटल पे आ जाना है। आ जाने के बाद एडिट पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे लिख देना है launcy, ठीक है। ये चीज़ लिख देने के बाद फिर से आपको बैक में आ जाना है। आ जाने के बाद आपको थर्ड वाले सबटाइटल पे चले जाना है, फिर से एडिट पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद आपको लिखना है launcy. तो ये चीज़ कर देने के बाद हम लोग का जो वीडियो है वो एकदम बन के रेडी हो जाएगा। देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा देखने में अच्छा लग रहा है। अभी सिंपली एक्सपोर्ट करने की बारी आ जाती है। तो एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली आप लोग को एक्सपोर्ट के बटन पे क्लिक करना है। जैसा सेटिंग है सेम सेटिंग पे आपको इसको यहाँ पे टिक मार्क पे क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेना है।